स्टेडियम बनवाया गया है। देश की जो हमारे क्षेत्रीय नगर की आसपास की जो प्रतिभाएँ वो निखर सकें और देश में जिस तरीके से क्रिकेट में नाम चल रहा है, वो हमारे क्षेत्र के यहाँ से भी निकलें और हमारे क्षेत्र का भी नाम रोशन हो। मैं नाजिम बेग अपने चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ। मैं आज आपको जिस खबर से रूबरू करा रहा हूँ, वो उन देश के नौजवानों के लिए है जो क्रिकेट में अपना जज्बा रखते हैं। क्रिकेट वो हमारे देश का प्रिय खेल बन चुका है जिसमें हम भी और आप भी सभी रुचि रखते हैं। जब क्रिकेट का मैच आता है तो हम अपनी आंखें टिकटिकाए टीवी पर लग जाते हैं। हम देखना चाहते हैं कि किसका खेल चल रहा है। अगर वास्तव में वो इंडिया का गेम होता है तो हम चाहते हैं कि हमारी इंडिया जीते। मैं उन्हीं खिलाड़ियों को लेकर पास आपको अभी आया हूँ खालोर स्टेडियम में, वहाँ के कोच से भी बात करूँगा और वहाँ जो क्रिकेट क्रिकेट में प्रैक्टिस कर रहे हैं उनसे भी बात करूँगा कि क्रिकेट में क्या जुनून है, क्या जज्बा है कि वो जो आगे आ, क्या करना चाहते हैं। महिला क्रिकेटर भी हैं, उनसे भी हम जानेंगे कि आ, क्यों उन्होंने क्रिकेट के ही फील्ड को चुना। छोटे बच्चे भी हैं जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, विराट कोहली और सचिन तेंदुलकर और रोहित शर्मा बनना चाहते हैं। यहाँ के वो खिलाड़ी भी हैं, हमें अभी जानकारी मिली कि साउथ अफ्रीका से भी जो लास्ट नाइट मैच हुआ है, अनुभव हैं, वो खेल रहे हैं, उस टीम में खेल रहे हैं, हमारे इसी स्टेडियम का नाम रोशन कर रहे हैं, खालोर स्टेडियम जो मनोज भाई के नेतृत्व में बना हुआ है। चलिए मेरे साथ में उन्हीं लोगों से आपको अब रूबरू कराता हूँ, उनसे बात कराता हूँ कि क्रिकेट में क्या उनका बेस्ट है और क्या करना चाहते हैं। चलिए मेरे साथ। आशिक हैं जिन्होंने अभी 121 रन बनाए। ये वो खिलाड़ी जो देश का बोझा अपने कंधों पर आज जो इनके किट है, वो चाहते हैं हम देश के लिए खेलें, देश के नाम रोशन करें। और खिलाड़ी हैं, क्रिकेटर हैं, बॉलर हैं। यश जो अभी 121 रन बनाए थे मेरे साथ वो भी हैं और वो चाहते हैं कि हम देश का नाम रोशन ज़रूर करेंगे और ये हमारे लिए देश जज्बा है। मेरे साथ याशविक हैं, यश हैं, विराट हैं, तीनों अपने उन सहयोगी स्टेडियम पर मौजूद हैं जो जज्बा रखते हैं और खेल देश का नाम रोशन करने का। आज कांधों पर उनके आ, क्रिकेट जो किट होती है उसका बोझ है, लेकिन आने वाले समय में देश का बोझ अपना बोझ पे कांधों पर लेना चाहते हैं, आ, क्रिकेट खेलना चाहते हैं अपने। मैं नाजिम बेग आपको आज खालोर स्टेडियम पर लेकर आया हूँ। मैं उस खेल से रूबरू करा रहा हूँ जो आज हमारे देश के लिए क्या हमारे लिए भी एक चाह बन चुकी है। यहाँ से एक प्लेटफॉर्म है जो निकल के हम देखते हैं कि सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, और रोहित शर्मा ऐसे खिलाड़ियों को हम खेलते हुए देखते हैं। लेकिन आज उन्हीं में से, उन्हीं प्रतिभाओं में से हम खेलते हुए उन नौजवानों को देख रहे हैं जो कि उन्हीं की तरह नाम रोशन करेंगे। मेरे साथ स्टेडियम में मौजूद हैं, कोच हैं सतीश कुमार जी।
कुमार।
सॉरी, सतीश कुमार जी नाम है, वो कोच हैं और वो बताएंगे कि क्या-क्या प्रैक्टिस होती है और टूर्नामेंट कब होते हैं, कैसे कैसे यहाँ से क्वालिफाई करते हैं बच्चे। तो मेरे साथ सतीश कुमार जी, हम अपने चैनल में आपका स्वागत करते हैं।
धन्यवाद सर।
सर बताइए क्या प्रैक्टिस होती है, कैसे कैसे?
प्रैक्टिस सर हमारा यहाँ जो हमारा खालोर स्पोर्ट्स स्टेडियम है, इसके ओनर मनोज प्रधान जी हैं, जो करंट में ब्लॉक प्रमुख हैं।
हम्म। जी जी जी। हम्म।
तो उन्होंने बहुत अच्छी सुविधाएँ दी हुई हैं बच्चों के लिए, ग्राउंड के प्रोवाइड करा रखा है, प्रैक्टिस के लिए भी व्यवस्था है।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर सभी एज ग्रुप के बच्चे प्रैक्टिस करते हैं, जिसमें हमारा यूपी से है जो ट्रायल कराता है under fourteen, sixteen, nineteen, twenty five Ranji trophy.
हाँ।
तो हर साल बच्चे उसी में अपना फॉर्म डालते हैं, प्रतिभाग करते हैं, उसके अनुसार यहाँ से बच्चों का सिलेक्शन होता है।
हाँ। अच्छा, जैसे यहाँ हमारे क्षेत्र के अलावा कहीं और से भी जो जन गैर जनपदों से भी आना होता है खेल?
हाँ सर, यहाँ से गैर जनपद से अदर डिस्ट्रिक्ट का स्टेट से भी टीमें मैच खेलने आती हैं यहाँ पर, और आए दिन मैच होते रहते हैं, प्रैक्टिस मैच आपस में बच्चों से होते हैं।
हम्म।
और फेब में शायद हम टूर्नामेंट कराएंगे अभी फरवरी में अच्छा टूर्नामेंट होगा।
हम्म।
जी।
अच्छा, जैसे आप कोच हैं, एज ए कोच हैं, और हम देखते हैं आप भी अभी प्रैक्टिस करा रहे थे खिलाड़ी खिलाड़ियों के साथ, तो आप इन्हीं को इन्हीं खिलाड़ियों से कैसे पहचान लेते हैं कि ये सचिन तेंदुलकर हो गए, ये राहुल द्रविड़ हो गए, ये कैसे पहचाना जा सकता है?
जी जी। सर पहचानना पहले तो बच्चों के साथ हमें ज़्यादा मेहनत करनी होती है, उसके साथ बच्चों का हम जब पोटेंशियल देखते हैं कि वो मेहनत कर रहा है अपने जिस रूप में, फिर उसके साथ बहुत मज़ा आता है मेहनत करने में, कि हमें फिर उसमें अपना भविष्य दिखाई देता है कि ये हमारा नाम रोशन करेगा, क्षेत्र का नाम रोशन करेगा।
जी जी जी। हम्म। जी जी जी। हाँ।
तो फिर चाहते हैं कि हर तरीके से उनके साथ लगा जाए। तो क्योंकि लास्ट ईयर यहाँ से रिज़ल्ट बहुत अच्छा रहा, एक लड़का अपना यहाँ से अनुभव सिंह है, वो अंडर नाइनटीन खेला यूपी से।
अच्छा अच्छा।
आज उसका कल रात साउथ अफ्रीका से मैच था, सीबीएसई वर्ल्ड कप चल रहा है लखनऊ में, आज मैच है उसका, हम सब लोगों ने देखा है उसे।
अच्छा अच्छा।
बाकी बच्चे सीनियर हैं, आकाश चौधरी है, ये लड़का कैंप करा हुआ है, और लड़की है माधुरी चौधरी, ये कैंप करी हुई है लड़के, तो बहुत अच्छे बच्चे हैं।
हाँ। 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 अच्छा, लड़कियों की भी कोचिंग चली है क्रिकेट की यहाँ पे?
हाँ जी सर, बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये इनका कहना है कि हमारे यहाँ से एक अनुभव था जो कि साउथ अफ्रीका से रा, लास्ट रात मैच हुआ है, रात।
रा, कल मैच हुआ है अंडर nineteen CBSE world cup चल रहा है।
अच्छा अच्छा, वहाँ वो खेल रहा है इसी ग्राउंड से, इसी ग्राउंड से प्रैक्टिस करके निकला है वो
साल वो अंडर नाइनटीन खेला था पिछले इस, हाँ जी यूपी से।
पूर्व के साल में। हाँ हाँ। अच्छा, ऐसा अब जो जाने वाला बच्चा है वो ऐसा कौन सा है जो पहुंच सकता है, कैसा कौन सा क्वालिफाई कर रहा है?
मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से सभी बच्चे इस टाइम बहुत अच्छे चल रहे हैं।
क्योंकि आप गुरु हैं, कोच हैं, आपके लिए सभी सही हैं।
बड़ा हाँ बड़ा अच्छा माहौल चल रहा है मतलब मोर देन फिफ्टी परसेंट बच्चे हैं कि जिन्हें मैं अभी उस नज़रिए से देख रहा हूँ कि अगले साल ये कामयाब होंगे।
कामयाब हो।
जी जी।
इनका कहना है कि इनके लिए तो सारे ही बच्चे वाकई ऐसे हैं जो कि वो चाहते हैं कि सभी क्वालिफाई करें, सभी बाहर और विदेशों में भी जाकर खेलें। मैं उन्हीं खिलाड़ियों में से कुछ जो कोचिंग ले रहे हैं उनसे भी पूछूँगा कि सर की कोचिंग कैसी चल रही है। पहुँचा हूँ और मुझे कोच ने बताया कि आकाश है मेरे साथ और बहुत अच्छा खेलते हैं। और मैं आकाश के बारे में शायद आपको बता दूं कि हमारे यहाँ जो पूर्व विधायक हैं होशियार सिंह, ये उनके साहबजादे हैं, होनहार हैं। और बताया जा रहा है कि आगे जो क्वालिफाई जो आने वाले जो मैच हैं अंडर 19 के उसमें खेलने जा रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूं कि जो यहाँ कोचिंग ले रहे हैं, क्या अनुभव उनको प्राप्त हो रहा है और क्या सीख उनको गुरु दे पा रहे हैं, ये मैं सारी चीज़ें आकाश से जानूँ। आकाश,
हमें बहुत अच्छा महसूस होता है यहाँ पे बॉलिंग जैसे मैं ऑलराउंडर हूँ तो मुझे बॉलिंग की भी भैया प्रैक्टिस कराते हैं और बैटिंग की प्रैक्टिस कराते हैं। हमारी टाइमिंग सुबह दस बजे है, दस बजे सबको पहुँचना होता है। उसके बाद भैया हमारे आके भैया फिटनेस कराते हैं सब बच्चों को, फिटनेस वगैरह करा के जिसका बॉलिंग का काम है, जैसे बॉलिंग का अलग काम होता है, बैटिंग का अलग होता है, विकेट कीपर्स का अलग होता है, सबको भैया ड्रिल्स वगैरह कराते हैं, सबको अलग अलग ड्रिल्स कराते हैं। उसके बाद हम वर्कआउट करके आधे घंटे और हम उसके साथ उसके बाद मेडिटेट भी करते हैं, क्योंकि भैया ने बोला कि उससे हमें बहुत फ़ायदा मिलेगा क्रिकेट में भी और एक अच्छा इंसान बनने में भी। उसके बाद हम रेस्ट करते हैं एक डेढ़ घंटे, उसके बाद फिर ड्रिल्स वगैरह करते हैं। बैट्समैन को भैया अलग ड्रिल्स कराते हैं, बॉलर्स को अलग ड्रिल्स कराते हैं, जो ज़रूरत होती है जैसे भी, तो भैया हम सबको वैसे ड्रिल्स कराते हैं। उसके बाद दूसरा सेशन, तीसरा सेशन हम शाम को नेट वगैरह करते हैं। नेट में सब बच्चे होते हैं। आज तो बच्चे बहुत कम हैं क्योंकि थोड़ा बारिश का मौसम है और मैच खेलने गए हुए हैं कुछ बच्चे, तो इसलिए आज बच्चे कम है।
हम्म, हम्म।
बाकी हमारा सेशन बाई सेशन चलता है और बहुत अच्छी प्रैक्टिस होती है, मतलब कुल मिला के और सारे बच्चे ना बहुत अच्छे हैं यहाँ पे, सब एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं किसी भी मतलब कैसे भी, और हम सब अच्छे मिल के अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं, तो हमें सबको इंप्रूवमेंट है सही बच्चों में।
अच्छा, जैसे यहाँ आप खेल रहे हैं, आपका ड्रीम क्या है?
तो सबका ड्रीम होता है कि आप किसी बच्चे से पूछेंगे या मेरे से या कहीं भी जाके, सबका ड्रीम होता है इंडिया खेलना, कि इंडिया की सबको टी शर्ट मिले, वहाँ खेले, वहाँ सपना पूरा हो। अब सब बच्चों की मेहनत के ऊपर होता है कि कोच तो कहते हैं ना कि बस कोच तो भाई आपको बता सकता है, आप कितनी मेहनत करते हो ये आपके ऊपर है। एक पॉलिश का काम होता है कोच का, बाकी आप कितने उसको रखते हो ये आपका काम है। आप डेली आते हो, भैया की बातें सुनते हो, आप सुबह भी काम कर रहे हो, शाम को भी काम कर रहे हो, आप खा क्या रहे हो, आप कैसे रह रहे हो, ये सब कुछ मैटर करता है अगर एक अच्छा स्पोर्ट्समैन बनने में। तो ये आपको ज़रूर सीखना चाहिए अपने बड़ों से भी, जो आपके सीनियर हैं, और हमारे भैया तो हैं ही यहाँ कोच।
इनका कहना है कि मैं अपने जो मेरे बदन पे मैं इंडिया की जर्सी देखना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं इंडिया के लिए खेलूँ। अच्छा, जैसे कहा जाता है और हम देखते भी हैं आपके पापा राजनीतिक में काफ़ी बहुत शानदार राजनीति करते हैं, अच्छा राजनीति करते हैं, तो उससे क्या प्रेरणा मिलती है क्रिकेट की तरफ? आप आप भी ऐसा अच्छी रह...
नहीं, बस मुझे बस ये देखने को मिलता है कि वो काफ़ी संघर्षी आदमी है। जब मैं उन्हें घर में देखता हूँ, मतलब कुछ भी चीज़ देखता हूँ, तो हमको एक डेली सुबह उठाना और फिर उसके बाद क्या हम खा रहे हैं, कैसे रह रहे हैं, हम कहीं इधर उधर तो नहीं घूम रहे हैं।
हाँ।
तो ये चीज़ें मैंने उनको बहुत सीखने से मिलती है, बहुत ईमानदारी एक अंदर अंदर लगती है। वो इसलिए नहीं कि मेरे पापा हैं, मैं किसी भी इंसान को ऐसे देखता हूँ कि अगर वो कोई भी है, वो ईमानदार है, अपने काम अच्छे से कर रहा है, दूसरों को एक अच्छे से सहायता कर रहा है, तो उसको एक आदमी अपने आप उसकी तरफ अट्रैक्ट होता ही है। तो इसलिए हमारे पापा घर में भी एक ऐसे रहते हैं हम सबके साथ, जैसे बाहर लोगों के साथ रहते हैं। अगर बाहर कोई आदमी बदतमीजी कर रहा है तो उसको भी ऐसे धमकाते हैं जैसे हमें घर में धमकाते हैं। तो ये उनसे मुझे बस सीखने को मिलता है, इसलिए मेरे पापा मेरे लिए सबसे ज़्यादा प्रेरणा, मतलब मैं उनको वो करता हूँ तो उनसे बहुत सीखने को सब कुछ मतलब वही है मेरे लिए।
अच्छा जैसे पापा आपका राजनीतिक हैं आपने राजनीतिक फ़ील्ड क्यों नहीं चुना? आप क्रिकेट में आए क्रिकेट ही फ़ील्ड क्यों चुना जबकि आप राजनीतिक घराने से ताल्लुक़ रखते हैं?
हाँ, ये बात आपकी बिल्कुल सही है। ऐसा मतलब ऐसा कुछ नहीं होता कि मतलब कौन क्या, ये तो हम सब जैसे मैं स्कूल में गया तो मुझे वहाँ क्रिकेट दिखा, कोई भी चीज़ दिखती है हम तब उसको चुनते हैं। मैंने फुटबॉल इसलिए चुना क्योंकि यहाँ फुटबॉल होता ही नहीं है कभी।
हम्म।
क्रिकेट इसलिए चुना, मैंने देखा वहाँ, मैं थोड़े दिन खेला तो मुझे मज़ा आने लगा उस चीज़ में।
हम्म।
जब आपको किसी चीज़ में मज़ा आने लगता है तो आप देखते हो इसको प्रोफेशन क्यों ना बनाया जाए, जब वहाँ से कि थोड़ा सा पैसा भी आएगा, फिर तुम्हारे खेलने भी शुरू कर दोगे तुम, इंजॉय भी होगा वो गेम। तो इसलिए लोग सब प्रोफेशन बनाते हैं। अब कोई भी बच्चा है थोड़ा देखता है पहले किसी चीज़ को, फिर उसको अच्छा दिखता है, मज़ा आने लगा तो उसको प्रोफेशन इसलिए बना देता है। तो इसलिए बस मुझे थोड़ा सा, मैं इसी स्पोर्ट्स स्कूल में गया था तो वहाँ से ही मुझे क्रिकेट का वही सीखने के लिए मिला था।
इन्होंने कहा मैंने फ़ील्ड को चेंज करा क्योंकि मुझे राज, राजनीतिक में भी तो रुचि तो थी मेरे पापा की भी रुचि थी लेकिन मैं जब क्रिकेट में गया मैंने क्रिकेट को देखा तो मैंने सोचा कि क्रिकेट खेला जाए। इंडिया जब हमारे पापा हमारी देश की सेवा कर सकते हैं तो मैं भी क्रिकेट फ़ील्ड में जाकर क्रिकेट के माध्यम से देश की सेवा कर सकता हूँ। स्टेडियम पे खड़ा हुआ हूँ और मैं आपको एक महिला जिसे हम लड़की हैं वो क्रिकेट खेल रही हैं देश के नाम आज हमारे कि महिला क्रिकेट भी आगे निकल कर अभी हाल ही में टूर्नामेंट शुरू होने वाला है और मैं उनसे पूछूँगा मताली है उनका नाम कहाँ से आती हैं क्या है क्या नाम है आपका?
माधुरी चौधरी।
सॉरी माधुरी चौधरी नाम है मताली क्योंकि मुझे क्रिकेटर का ही नाम याद आ रहा है जो बेस्ट है हमारे इंडिया में। अच्छा आपको कैसे लगा क्रिकेट खेलना चाहिए क्रिकेट में आगे आना चाहिए? आप जैसे लड़की हैं जैसे वुमेन है।
मैं बचपन में वै, वैसे तो गली में ही खेलती थी लेकिन फिर 2007 वर्ल्ड कप देखने के बाद थोड़ा अंदर से आया कि हमें भी इंडिया खेलना चाहिए देश के लिए कुछ करना चाहिए।
हम्म। हाँ, जब महिलाएँ हमारे यहाँ क्रिकेट लेके इंडिया का नहीं है।
जी।
अच्छा जैसे आप कहाँ से बिलोंग करते हैं? कहाँ से आते हैं?
मैं शिकारपुर के पास स्यारली गांव है वहाँ से।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा जैसे कभी परिवार का ऐसा रोक टोक रहा हो कभी ऐसा कुछ सपोर्ट रहा है?
नहीं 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 घर वालों का नहीं बहुत बहुत ज़्यादा सपोर्ट.
अच्छा बेस्ट क्या करते हैं आप? क्रिकेट खेलते हैं या कि मतलब बॉलर हैं best?
Bowler off break off break spinner और मिडिल ऑर्डर बैटिंग है।
अच्छा आज इस इंडिया की टीम में महिला टीम में आपको कौन बेस्ट लगता है? मताली है कौन है?
हरमनप्रीत कौर।
क्या चाहती हैं? हरप्रीत कौर बनना चाहती हैं मताली बनना चाहती खेलना चाहती हैं।
नहीं उनके साथ खेलने।
एक ड्रीम है एक सपना है कि मैं उनके साथ जाकर आ, खेलना चाहती हूँ।
जी जी जी।
अच्छा जैसे आपका बेस्ट क्या रहा है?
बेस्ट अब तक का पैंतीस छः छः विकेट पैंतीस रन है अब तक के।
परफॉर्मेंस क्या रहा है बेस्ट आप यहाँ पर? अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा।
हम्म।
ये बेस्ट रहा है इनका। अच्छा अभी जो आपने क्रिकेट जैसा खेला होगा आ, हमारे आसपास जहाँ कहाँ खेला है अभी आपने?
मैं काफ़ी जगह गई हूँ लेकिन कानपुर वगैरह भी गई हूँ और अयोध्या भी गई हूँ बहुत जगह गई हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
कैंप कराया
अच्छा अच्छा। तो अच्छा ऐसा क्या मैसेज देना चाहती हैं जो लड़कियाँ क्रिकेट खेलती हों, प्रतिभाएँ जो छिपी हुई हैं वो निकल के नहीं आती हैं, आप एक कदम आगे निकल के आई हैं, क्रिकेट देश का नाम रोशन करना चाहती हैं, इस फ़ील्ड में भी नाम रोशन हो सकता है।
हाँ मतलब देश के लिए कुछ करो और अपने मम्मी पापा का।
नहीं, जैसे उनसे कहा जाता है क्रिकेट क्या खेल रही हो, क्रिकेट लड़कों का शौक है, आप लड़की होकर क्रिकेट खेल रही हो, ऐसा कुछ उनके लिए क्या कहना चाहिए कि यहाँ से भी नाम रोशन हो सकता है?
उनके लिए तो यही कहना चाहूँगी मेहनत करें।
मेहनत करें। इनका कहना है कि लड़कियाँ किसी भी चीज़ में कम नहीं है, आगे ही हैं।
जब हर क्षेत्र में लड़के आगे चल रहे तो लड़कियों को भी हर क्षेत्र में जाना चाहिए हर क्षेत्र में लड़कियाँ हैं।
हाँ हाँ इनका इनका <laughs> इनका कहना है, इनके सपोर्टर हैं, वो बता रहे हैं कि जब हम लड़कियाँ हर क्षेत्र में आ गए हैं,
क्रिकेट में भी लड़कियाँ आगे होनी चाहिए भाई।
मैं आपको बताऊँ
देश की हम अगर रक्षा कर सकते हैं तो यहाँ देश का नाम रोशन भी कर सकते हैं।
कर सकते
सर,
अच्छा जैसे आप सपोजिंग करो, हम चाहते हैं, हम देखते रहते हैं क्रिकेट लड़कियाँ खेलती हैं, टूर्नामेंट खेलती हैं, जब आपके इस कंधे पर और आपके शरीर पर नीली जर्सी होगी, उस समय कैसा अनुभव होगा आपको? क्या चाहती हैं वो आना चाहिए?
प्राउड फील होगा प्राउड फील होगा वो तो।
आना चाहिए।
इंडिया के हम इंडिया के लिए खेलना चाह रहे हैं और मम्मी पापा के लिए और और लोग भी हमें देख के फिर खेलना शुरू करेंगे।
हाँ। अच्छा आपको नेशनल भेज दिया जाता है, बड़े टूर्नामेंट में भेज दिया जाता है देश के लिए, किससे खेलना पसंद करते हैं? साउथ कौन सी टीम होगी वो देश की?
ऑस्ट्रेलिया।
ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया से खेलना पसंद करेंगी। वो चाहती हैं कि ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध में खेलूं और वहाँ से अपना नाम देश का रोशन करूं, उसको जीत कर भी लाऊं उस ट्रॉफी को।
जी बिल्कुल।
तो ये थी मेरे साथ माधुरी जी, उन्होंने बताया कि हमारे आ, कैसे कैसे खेलना चाहती हैं। अच्छा जैसे यहाँ कोच हैं एक सतीश जी, मेरे साथ बराबर में खड़े हैं, इनके लिए क्या खेल करना चाहेंगे, कैसे खिलाते हैं, कैसे सिखाते हैं, कभी डांटते भी हैं आपको ऐसा?
जी जी जी। नहीं ऐसा कुछ है नहीं सपोर्ट बहुत ज़्यादा है और ये है अगर बच्चा मेहनत कर रहा है तो उसके साथ मेहनत पूरी है।
नहीं, ऐसा कैसा कभी डांटा है आपको कि आप माधुरी क्या कर रहे हो, ये ऐसा नहीं होता?
वो वो जब डांटा है जब या तो बाहर की टीम आई है तो तुम अच्छा नहीं कर रहे हो उनके खिलाफ वो भी अच्छा होते हुए।
हाँ। हाँ। इनका कहना है कि कोच हमें डांटते भी हैं, डांटते जब हैं जब हम बेस्ट देने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन वहाँ वीक जा रहे होते हैं। ये इनका कहना है माधुरी जी का। कोच की जो ट्रेनिंग है, कोच का जो ट्रेनर है, हमें बहुत शानदार है, बहुत अच्छा है और हम चाहते हैं कि हम, और ड्रीम भी बताया कि ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलना चाहते हैं।
किसी छुट्टी के और सुबह मॉर्निंग में सबसे पहले आना और अहमदगढ़ सियाली से ट्रैवल करना, तीन बस बदलना, तो सब डेडिकेशन इसकी मेहनत को जाता है और कुदरत इसका साथ देगी ऊपर वाला।
जी जी। हम्म। हम्म।
एक दिन देश के लिए, मैं तो सबसे पहले चाहूँगा मेरा बच्ची है कि देश के लिए खेले, लेकिन सबसे पहले उसका डेडिकेशन है।
हम्म।
सुबह सबसे जल्दी उठना, सबसे पहले आना, तीन तीन बस बदलना।
हाँ। कोच का ये कहना है कि जिस जज्बे से माधुरी हमारे इस टूर्नामेंट में और हमारी कोचिंग ले रही हैं, ट्रेवल्स को चेंज करके आना और एज ए वुमन का होना बहुत बड़ी बात है और उन वो भी चाहते हैं कि ये एक नेशनल खेलें।
अच्छा खेलें और हमारे देश के लिए नाम रोशन करें। और माधुरी का एक स्मार्टनेस ये भी है कि वो समय से पहले पहुंचती हैं, चाहे वो कहीं भी हों, और प्रैक्टिस पर अपना रेगुलर ध्यान रखती हैं। जो कोच उनको प्रैक्टिस देते हैं उस प्रैक्टिस को बारीकियों को समझती हैं और आगे खेलना चाहती हैं। और लड़ मेरे साथ खालोर स्टेडियम में इलाहाबाद से क्रिकेट क्रिकेटर हैं जो एकेडमी में आए हुए हैं, प्रैक्टिस करते हैं, खेलते भी हैं, बताया कई टूर्नामेंट खेल भी चुके हैं। और मैं ड्रेसिंग रूम से बाहर खड़ा हूँ क्योंकि वो प्रैक्टिस के लिए जा रहे हैं अपनी। मैं पूछूंगा कि यहाँ क्रिकेट आने का अनुभव कैस कैसा लगता है आपको? इतनी दूर से आप क्रिकेट सीखने आए इस एकेडमी में।
सर मैंने तो क्रिकेट बहुत जगह खेली है, मैंने कानपुर में प्रैक्टिस की, इलाहाबाद प्रैक्टिस की, चंडीगढ़ मैंने प्रैक्टिस की, गाज़ियाबाद।
आप अपना नाम बताएं पहले लोगों को पता लगे।
सर मेरा नाम मोहम्मद हिफ्ज़ान है और मैं इलाहाबाद का रहने वाला हूँ। इलाहाबाद एक ज़िला कौशाम्बी पड़ता है, मैं वहाँ का रहने वाला हूँ।
जी जी।
तो सर का नाम मैंने मेरे सुना था और मेरा एक दोस्त है तो उसने मेरे सर के बारे में मुझे बताया कि सर है बहुत अच्छी प्रैक्टिस कराते हैं। और फिर मैंने जैसे सुना था, फिर यहाँ पे आके मुझे वैसे ही मिला। सर थे, आप बच्चों के साथ पूरी तरीके से पूरे मन से लगे रहते हैं और जितना हो सकता है हंड्रेड परसेंट क्या एक सौ बीस परसेंट बच्चों के साथ देते हैं। और वो उन्होंने जितनी अपने करियर में दस साल या पंद्रह साल जो क्रिकेट खेली, अफ्रीका से जो सीख के आए, उन्होंने जो टेक्निक खेली, वहाँ पे इंटरनेशनल खिलाड़ियों के बीच वो रहे, अच्छा माहौल था और उन लोगों के साथ उन्होंने बहुत अच्छी क्रिकेट खेली। तो यहाँ पे जो बच्चे हैं, मतलब ये एरिया थोड़ा सा मतलब बैकवर्ड एरिया पड़ता है, तो लोग इसको नज़रअंदाज करते हैं कि ये हाँ तो लोग इसको नज़रअंदाज करते हैं कि ये शहर में नहीं है, तो इसलिए लोग इसको नज़रअंदाज करते हैं।
ग्रामीण अंचल से जुड़ा हुआ एरिया है।
लेकिन यहाँ पे वो लोग इस चीज़ से अनजान है कि यहाँ पे जो सर हैं वो वाकई में उन्होंने जो यहाँ पे बच्चों को कोचिंग देते हैं वो बहुत ऊंची लेवल की कोचिंग देते हैं।
हिफ्ज़ान का कहना है कि यहाँ की जो कोच है सतीश कुमार, जिनसे मैंने अभी बात कराई, वो साउथ अफ्रीका भी खेल के आ चुके हैं, काफ़ी क्रिकेट दूर दूर खेला है और उससे प्रभावित होकर और एक जो एक कहा जाता था कि खालोर में आप जाके देखिए वहाँ प्रैक्टिस बहुत शानदार होती है, हिफ्ज़ान यहाँ आए और यहाँ के अनुभव को देखा, बड़ा शानदार उन्हें कोचिंग लगी। उसके बाद उन्होंने अच्छा लास्ट मैच अभी आप खेले होंगे, कौन सा खेला था?
जी लास्ट मैच में अभी मैं एक हफ्ते पहले मैं नोएडा खेल के आया था।
अच्छा अच्छा, क्या क्या रहा था?
जी जी। सर मैंने उसमें सेवेंटी सिक्स रन बनाए थे।
अच्छा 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 जी
जी जी सर। और वो हमारा मैच वो नोएडा टीम से एक था, तो वहाँ पे हम लोग गए थे, तो वहाँ पे जिस ग्राउंड में हम लोग मैच गए थे तो वहाँ पे शिवम मावी भी आए थे, हम लोग उनसे भी मुलाकात हुई थी जो करंट इंडिया खेल रहे हैं अभी।
हाँ अच्छा, जैसे आप क्रिकेट खेलते हैं, आप क्रिकेट से जुड़े हुए हैं, बेस्ट कौन लगता है आपको क्रिकेट में?
क्रिकेट सर बेस्ट तो मतलब सब जितने क्रिकेटर होते हैं जो उस लेवल तक पहुँचते हैं इंटरनेशनल तक, वो अपना बेस्ट दे के ही पहुँचते हैं। और बाकी मतलब वो खिलाड़ियों की पसंद होती है कि हम किसको लाइक करते हैं। तो जैसे मैं मतलब मैं थोड़ा फॉलो करता हूँ उनकी उनके तरीके थोड़ा बैटिंग करना चाहता हूँ, तो वो विराट कोहली हैं और ए बी डिविलियर्स।
विराट कोहली एबी डिविलियर्स को बता रहे हैं कि शानदार तरीके से उनका मैं परफॉर्मेंस देखता हूँ, उनके ही परफॉर्मेंस देख के आगे भी बढ़ता हूँ, उनकी बारीकियाँ भी सीखता हूँ जो कि मुझे कोच सतीश सर सिखा भी रहे हैं। अच्छा, जैसे आप यहाँ खेलते हैं, इतनी दूर से आए हुए हैं, और एक क्या ड्रीम है आपका, ड्रीम क्या है?
सर मेरा ड्रीम यही है, जैसे हर क्रिकेटर कोई भी बच्चा होता है, जैसे या पढ़ाई करता है या क्रिकेट खेलना शुरू करता है, तो वो अपनी कंट्री को प्रेजेंट करना चाहता है। तो मैं भी चाहता हूँ कि किसी ना किसी तरीके से अपने कंट्री को प्रेजेंट करूँ और देश का नाम रोशन करूँ और अपने एरिया का नाम रोशन करूँ।
हम्म।
तो यही होता है कि मैं अपनी कंट्री के लिए अपना बेस्ट दूँ।
अच्छा जैसे ये तो ठीक हो गया कि आप बेस्ट देंगे, लेकिन एक सुना जाता है कि जब इंडिया की जर्सी आपकी बॉडी पर आती है, किसी खिलाड़ी के हो या किसी किसी भी पर्पज़ में हो वो तो कैसा अनुभव होता है उसका अभी तो?
सर, जब किसी भी खिलाड़ी को जब हम लोग टीवी पे देखते हैं या किसी न्यू कमर का डेब्यू होता है तो मतलब हम लोग को फीलिंग फील होती है कि मतलब कैसा जोश होता होगा उस जर्सी को पहनने के बाद एक अलग सी सर जोश आता है अंदर से कि बहुत अच्छा करना है। तो एक फीलिंग आती है, हम लोग उस चीज़ को फील करते हैं।
हिफ्ज़ान का ये कहना है कि जो फीलिंग आती है उस जर्सी को पहनने के बाद उसको शायद लफ्ज़ों में बयां करना मुमकिन नहीं है क्योंकि वो फीलिंग ही अलग होती है। हिफ्ज़ान जो कि कहना चाहते हैं, ये भी कह रहे हैं कि विराट कोहली हो, सचिन तेंदुलकर हो, ये केवल केवल पहले एक नाम थे, लेकिन इन्होंने अपना क्रिकेट में परफॉर्मेंस हंड्रेड परसेंट दिया और आज उनका नाम सुर्खियों में है और देश के गिन महत्व नामों में जाना जाता है। विराट कोहली हो, सचिन तेंदुलकर हो या फिर रोहित रोहित शर्मा हो। तो मेरे साथ एक विराट कोहली भी हैं, हाँ, मैं उनसे भी मिलाना चाहूँगा आपको, क्योंकि हम देखते हैं कि विराट कोहली विराट कोहली क्रिकेट पर देखते हैं, टीवी पर देखते हैं। मैं आज उसी स्टेडियम, खालोर स्टेडियम में आपको उस छोटे से विराट कोहली से मिलाने जा रहा हूँ। उनसे पूछेंगे उनकी परफॉर्मेंस क्या है और क्या गेम खेलते हैं वो। कहाँ है विराट कोहली?
विराट विराट इधर आओ, ये विराट है ये।
मेरे साथ विराट कोहली हैं, कस्बे से ताल्लुक़ रखते हैं और आ, इनके पापा एज अ टीचर हैं और हमारी मुलाकात शायद पहले इनके घर पर हो चुकी है। विराट जी, आप क्रिकेट खेलते हैं?
यस सर
आ, कौन सा को क्रिकेटर आपको पसंद है?
सर
है?
सर जैसे हम
हाँ,
सर हमारा परफॉर्मेंस जो बिलीव करता है
हाँ, हाँ।
हमें उसी हिसाब से अपने
अच्छा, आप क्या करते हैं? बॉलर हैं, बैट्समैन हैं, फील्डर हैं, क्या है? बेस्ट क्या है आपका? क्या हैं आप?
सब बैट्समैन और कीपर।
कीपिंग कीपिंग और बैट्समैन करते हैं। रोब कहते हैं कि धोनी से प्रेरणा मिली है और नाम विराट कोहली है, तो बड़े अच्छी बात है, वो बता रहे हैं। हम उनसे, उनका भाई भी हैं, हम उनसे भी पूछेंगे। ये छोटे नन्हे क्रिकेटर हैं जो हमारे देश का नाम रोशन करने जाएंगे, कदम जो आगे निकाल चुके हैं, क्रिकेट को जो पर एक चुना है। आपका क्या नाम है?
यश राज निगम।
आप क्या, कौन सा खिलाड़ी पसंद है आपको क्रिकेट में?
बोल भाई।
इंडिया में कौन सा खिलाड़ी क्रिकेट में सबसे ज्यादा बेस्ट क्रिकेटर कौन सा आप?
बेस्ट क्रिकेटर कौन है?
क्रिकेटर बहुत सारे हैं, इसलिए चूज नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन एक ड्रीम जरूर है। कौन है बताओ क्रिकेटर जो सबसे अच्छा लगता है आपको क्रिकेट में?
रोहित।
रोहित शर्मा की कैप्टनशिप और रोहित शर्मा का क्रिकेट अच्छा लगता है, हमें बता रहे हैं। विराट कोहली के भाई हैं, यश हैं। और अच्छा, आप क्या हैं? बेस्ट बॉलर हैं, क्या हैं आप?
बैट्समैन और कीपर।
अच्छा, बेस्टमैन और कीपर बता। अच्छा, ये बताइए, आपने बेस्ट जो अभी क्रिकेट खेला होगा उसमें सबसे अधिक रन कब बनाए थे?
पहले फोर
स्कोर क्या है आपका हाईएस्ट?
कितने रन बनाते हैं आप?
बहुत सारे।
जैसे न, नंबर तो होते होंगे उनके।
फोर्टीन या टेन सर थर्टी नाइन.
हाँ। आज थर्टी नाइन करें। अच्छा कभी फिफ्टी लगाइए। लगाना चाहते हैं?
यस.
कितना लगाना चाहते हैं? फिफ्टी हंड्रेड?
हंड्रेड और फिफ्टी दोनों।
हंड्रेड और फिफ्टी दोनों लगाना चाहते हैं। जैसे सचिन सिंह हंड्रेड पार कर चुके हैं जो हमारे क्रिकेटर हैं। क्या उनसे आगे जाना चाहते हैं या उनसे पीछे रहना चाहते हैं सचिन जी?
उनसे आगे।
सचिन जी से आगे जाना चाहते हैं 110 करना चाहते हैं, जो भी उनका बेस्ट परफॉर्मेंस है उससे भी आगे जाना चाहते हैं। तो मेरे साथ ये थे, मेरे साथ एक और क्रिकेटर हैं, ये बहुत दूर से आते हैं, शायद हमारे अनूप शहर से आते हैं ना, अनूप शहर से आते हैं। वो बताएंगे कि कैसा क्रिकेट खेलते हैं और क्या क्रिकेट है। नाम बताएं पहले अपना।
मेरा नाम है आशविक चौहान।
कहाँ से आते हैं आप?
अनूपशहर से आते हैं।
आप खालोर स्टेडियम में आते हैं, आपको कैसे पता लगा यहाँ क्रिकेट खेला जाता है?
मैं एक बार अपने चाचा जी के संग आया था।
हम्म, हम्म।
मुझे क्रिकेटर बनना था तो मैं अपने चाचा जी के संग आया था तो मैंने मम्मी से कही, मम्मी मेरा एडमिशन करा दो तो मम्मी ने एडमिशन करा दिया।
अच्छा, आपको ये कैसे लगा कि आपको क्रिकेटर ही बनना है? आप कुछ और भी बन सकते थे, कैसे सोचा आपने क्रिकेटर के बारे में?
मेरे मेरे को रोहित डिविलियर्स को देखकर और ऋषभ पंत को देखकर अंदर से फीलिंग आई, मेरे को भी क्रिकेट खेलना है, टीवी पर आना है।
टीवी पर आना है, टीवी पर इनका कोई ड्रीम है कि मुझे क्रिकेट अच्छा खेलना। अच्छा, बेस्ट क्या करते हैं आप? बॉलर हैं, बेस्टमैन हैं, क्या है?
बैट्समैन।
बैट्समैन में हाई स्कोर क्या रहा है आपका?
मेरा हाईएस्ट हाई स्कोर है वन हंड्रेड ट्वेंटी वन।
121, 121 रन की पारी खेल चुके हैं। मेरे साथ होनहार हैं और बड़ा जज्बा है इनके अंदर, और मैं चाहता हूं कि 121 जो आज इन्होंने इस स्टेडियम पर खेला है, मैं चाहता हूं ये इंडिया के लिए 121 हो, मेरा ये कहना है। अच्छा, ये क्या ड्रीम क्या है तुम्हारा, क्या करना चाहते हो आगे?
मैं
क्रिकेटर कौन सा पसंद है आपको, ये बताओ पहले।
मेरे को रोहित डिविलियर्स डिविल
हाँ, बताया अभी रोहित और। अच्छा, इसके बाद आप कीपिंग भी करते हैं, तो कीपिंग में, कीपिंग में कौन पसंद है फिर?
कीपिंग में डिविलियर्स एंड धोनी।
अच्छा अच्छा, डिविलियर से प्रेरणा रखते हैं और अच्छी धोनी जी भी पसंद है आपको।
धोनी जी।
से भी जानकारी करूंगा क्योंकि आ, वो वाकई एक क्रिकेट जो हमारे यहाँ देखा जाता है, हम कभी खेलते हैं तो हमारे माँ बाप जो होते हैं वो हमें भगा देते हैं, क्या क्रिकेट खेलना, लेकिन यहाँ जो क्रिकेट खेला जा रहा है या माता पिता क्रिकेट खिला रहे हैं उनको, वो चाहते हैं कि उनका बेटा जो एक सपना है उनके सपने को क्रिकेट में पूरा करे। क्या नाम है आपका?
जी नमस्कार, मेरा नाम सुनीता राघव है सर।
जी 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 हम्म हम्म।
मैं सीआरपीएफ से रिटायर हूँ सर। मेरे हस्बैंड सर श्रीनगर श्रीनगर सीआरपीएफ में जॉब करते हैं। मेरे बेटे की शुरू से इच्छा है कि मैं क्रिकेट में जाऊं और मैं क्रिकेट खेल के मम्मी देश के लिए अपना नाम रोशन करूं और मैं इंडिया के लिए अच्छे से खेलूं।
तो अच्छा, तो आपने ये कैसे चुना खालोर स्टेडियम ही जाना चाहिए मैं?
सर मेरे बेटे की बहुत चॉइस थी तो मैंने किसी से पता किया तो इनके चाचा ने बताया कि ऐसे ऐसे भाभी खालोर में जहांगीराबाद खालोर में वहाँ पे क्रिकेट खेलते हैं बच्चे और उनके बहुत बेस्ट कोच हैं सतीश कर सर करके और बहुत अच्छा खिलाते हैं, आप वहाँ लेके जाओ।
हम्म।
मैंने सतीश सर से आके इनका एडमिशन कराया और सर फिर मैं इसको लेके आने लगी। ये डीपीएस स्कूल में पढ़ते हैं, फोर्थ क्लास में है सर। इनकी छुट्टी होने के बाद फिर मैं सर इनको यहाँ लेके आती हूँ।
अच्छा, इनको जैसे क्या इन क्या चाहती हैं आप, ये कहाँ खेलें, कुछ बता।
सर मैं ये चाहती हूँ ये पहले इंडिया लेवल पे खेले, फिर वर्ल्ड लेवल पे भी खेले।
देश की रोश, देश का जो जज्बा
मैं ये चाहती हूँ सर जैसे इनके पापा अपना, जैसे इनके पापा देश की रक्षा कर रहे हैं, देश के लिए अपना जुनून के साथ ड्यूटी कर रहे हैं, वहाँ पे देश के साथ अपना नाम रोशन कर रहे हैं, ऐसे ही मैं चाहती हूँ उनका बेटा भी एक दिन उनके लिए उनका नाम रोशन करे, वर्ल्ड लेवल पे करे सर।
देश की रेस। कहना है कि जैसा इनके पिताजी और ये माताजी भी एक हमारी देश के लिए सेवा कर रही हैं और करके आ चुकी हैं और पिताजी कर रहे हैं देश के बॉर्डर पर कश्मीर में है इस समय। और जैसा अच्छा एक बात बताइए, आपके लड़के ने 121 करा था, उस समय कैसा लगा था आपको?
सर बहुत अच्छा लगा, बहुत बढ़िया लगा। सर मैं ये चाहती हूँ कि उनकी कोच सर की बहुत मेहनत है, उनका बहुत बड़ा सपोर्ट है सर, और उन्हीं के उन्हीं के सपोर्ट के अनुसार सर मेरा बच्चा यहाँ तक पहुँच चुका है।
हम्म, ये कहना है वाकई
सर मुझे बहुत अच्छा लगा ये सब देख के, मुझे बहुत अच्छा लगा और अधिक से ज़्यादा खुशी तब होगी जब मैं खुद इसका क्रिकेट देखूंगी। और सर बहुत मेरी इसके साथ में बहुत मेहनत होती है, स्कूल छोड़ना लाना, फिर स्कूल से सर यहाँ पे लेके आना, मेरी ड्यूटी इसको यहाँ लाना और ले जाना, दोनों यहाँ मेरी ड्यूटी रहती है इसके लिए।
ये कहना है इनका, मैं चाहती हूँ कि एक जो हमारा देश के लिए क्रिकेट खेला जाता है उसमें जाकर खेलें।
जी।
मैं वहाँ ग्राउंड पर मौजूद हूँ और मेरा बेटा खेल रहा हो, ये बड़ा जज्बा है।
जी सर।
और बारंबार उन्होंने धन्यवाद कोच का भी कहा है कि इतनी प्रैक्टिस करी इस छोटी सी उम्र में और छोटे से बच्चों के क्रिकेट में 121 बनाना आ, बड़ी बात है।
सर सर मैंने जो है सीआरपीएफ श्रीनगर में मैंने खुद ड्यूटी की है देश के लिए।
121 रन बनाए हैं।
आ, पहले भी मेरे दिल में बहुत जज्बा था और आज भी मेरे दिल में देश के प्रति बहुत बड़ा जज्बा है सर। मेरे हस्बैंड हैं ही, मैं चाहती हूँ मेरा बेटा भी वही सब देश के लिए करे सर।
अच्छा, जैसे आ, आप भी फौज में थे, पति भी फौज में है, अब बेटा क्रिकेट लाइन में आया है, ये चेंज कैसे हुआ फ़ील्ड?
जी सर। जी सर। जी सर। ये ये सर इसकी इच्छा थी, ये शुरू से ही मैच देखता था सर।
अच्छा अच्छा
हाँ कि मम्मी मैं एक दिन क्रिकेटर बनना चाहता हूँ, बहुत अच्छा क्रिकेटर बनूंगा।
अच्छा, जैसे हम देखते हैं मोहल्ले पड़ोस में क्रिकेट जो खेला जाता है उसमें बच्चे माँ बापों को भगा देते हैं वहाँ से, बच्चे को कि आ क्या खेल रहा है क्रिकेट मत खेलिए, सारी चीज़ें ऐसा कुछ नहीं, तो लेकिन प्रतिभाएं वहीं से निकल के आती हैं।
नहीं सर ऐसा था,
उन पेरेंट्सों को नहीं क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं ये चाहूँगी सर देखो बच्चे की जो चॉइस है, बच्चे की जो इच्छा है कुछ बनने की, कुछ करने की, बच्चे के लिए सपोर्ट करें, बच्चों के बच्चे का साथ दें, बच्चे के साथ हमेशा रहें, बच्चे की भावनाओं को समझो, बच्चे की इच्छाओं को समझो, हमारा बच्चा क्या बनना चाहता है, क्या करना चाहता है, जो बनना चाहता है, जो करना चाहता है, बच्चे के साथ उसी में सपोर्ट करो, ज़बरदस्ती नहीं थोपना चाहिए सर,
इनका कहना है कि जो बच्चा या जो भी हमारा बच्चा फील्ड चुनता है उसमें हमें केवल उसको आगे बढ़ाना है, आ, क्योंकि वो उसमें निकला हुआ होता है।
उनका साथ देना चाहिए।
हम उसको अगर फील्ड चेंज करेंगे तो ना ही तो वो बढ़ पाएगा, ना ही हमारे देश का नाम रोशन कर पाएगा, ना ही हम पढ़। मेरे साथ और भी क्रिकेटर हैं, मैं उनसे भी आपको मिलाऊंगा अभी।
जी सर नमस्कार।
ये वो होनहार क्रिकेटर हैं जो कि।